श्री राम प्राण प्रतिष्ठा को लेकर निकाली विशाल कलश यात्रा, उमड़ा जन सैलाब। बनेठा उप तहसील मुख्यालय पर श्री राम प्राण प्रतिष्ठा महोत्सव समिति मंडल के सानिध्य में बुधवार को बैंड बाजों के साथ अशत कलश शोभा यात्रा का जुलूस निकाला गया। उनियारा खंड के संयोजक अनिल मिश्रा एवं बनेठा खंड संयोजक हंसराज तंवर ने बताया कि अयोध्या से आए हुए अभिमंत्रित चावलों को गाजे बाजे के साथ मुख्य मार्गों से होते हुए कल्याण मंदिर तक पहुंचाने के लिए भव्य जुलूस निकाला गया। कार्यक्रम का शुभारंभ निर्मल कुंज में अयोध्या से आए पूजित अक्षत और कलशों का वैदिक मंत्रोच्चार के साथ पूजन किया गया। इस दौरान प्रधान कलश की बोली सत्यनारायण गुप्ता ने ली। वहीं घोड़ी पर ध्वज पताका को लेकर बैठने वालों की बोली बद्रीलाल प्रजापत, शंकरलाल बारवाल, चिरंजी लाल मीणा, शंकर चौपदार और राधेश्याम सैनी ने ली। कलश यात्रा में जगह जगह रंगोलियां सजाकर श्रद्धालुओं द्वारा पुष्प वर्षा की गई। कार्यक्रम में मुख्य आकर्षण ड्रोन द्वारा पुष्प वर्षा रही। ऐतिहासिक अशत कलश यात्रा को पूरे नगर में धूमधाम से निकाला गया। शोभा यात्रा में बच्चे, युवा और बुजुर्ग सभी हाथों में ध्वज लेकर जय श्री राम के नारे लगाते चल रहे थे। श्री राम भगवान की शोभा यात्रा को लेकर बनेठा एवं आसपास के क्षेत्र के लोगों में खास उत्साह देखने को मिला। शोभा यात्रा में डीजे, बैंड, ढोल, नगाड़े, बग्घी साथ चल रहे थे। वहीं युवा डीजे पर बज रही धुन राम जी की निकाली सवारी पर थिरकते नजर आए। शोभा यात्रा में भगवान श्री राम, सीता, हनुमान की झांकियां सजाई गई थी। कलश यात्रा के दौरान पुलिस प्रशासन द्वारा जगह जगह पर सुरक्षा बल तैनात किया गया। शोभा यात्रा छतरी चौराहा, बस स्टैंड, रॉयल्टी नाका, छोटा बाजार, बड़ा बाजार होते हुए कल्याण मंदिर पहुंची, जहां राम भगवान की झांकी की पंडित भोजराज जोशी द्वारा महाआरती उतारी गई। तत्पश्चात कार्यक्रम समापन पर प्रसादी वितरण की गई। पीले चावल का खास महत्व उनियारा खंड संयोजक अनिल मिश्रा ने बताया, अयोध्या से जो कलश पहुंचे हैं उनको श्री कल्याण महाराज के मंदिर में स्थापित किया गया है, जहां से जगह जगह इस कलश में जो पीले चावल हैं उनको स्वयं सेवकों द्वारा घर घर वितरित किया जाएगा। ग्रामवासियों में भी अयोध्या जाने को लेकर गजब का उत्साह देखा जा रहा है। बीस जनवरी तक चावल वितरण का कार्यक्रम चलेगा। पीले चावल का हिंदू संस्कृति में खास महत्व इसलिए रहता है क्योंकि राजस्थान में कोई भी शुभ कार्य हो तो पीले चावल बांटकर न्योता दिए जाने को ही की हिंदू संस्कृति के लिहाज से एक परंपरा बनी हुई है जो सदियों से चली आ रही है। टोंक से सुभाष सोधा की रिपोर्ट।